अभी टाइम हो रहा है घड़ी में साढ़े ग्यारह। हमारी घड़ी भी थोड़ी पगला गई है, थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी हो गई है। <laughs> साढ़े ग्यारह हो रहे हैं, लेकिन लग रहा है कि है ना दस बज रहे हैं, साढ़े दस, लेकिन साढ़े ग्यारह हो रहे हैं।
गुड मॉर्निंग तो आज है सैटरडे तो अभी आठ बज रहे हैं। आज हम थोड़ा लेट उठे हैं क्योंकि छुट्टी है। अभी ये सो ही रहे हैं। बच्चों को भी अब उठाऊँगी मैं। खुशी, ईशु
गुड मॉर्निंग
गुड मॉर्निंग आई मेरा राजा। आई मैं बगल में आके बैठ जा। ओए ओए ओए। गुड मॉर्निंग मेरे बच्ची। तो अब ईशु उठ गया है। है ईशु? हम्म। तो चलो अब नाश्ते की तैयारी करते हैं।
मम्मा और सोने का मन है।
और नहीं सोना, चलो उठो, ब्रश करो। आज बता, ब्रश करने जा रहे हो?
ग्यारह
अच्छा बताओ ना नाश्ते में क्या बनाऊं?
paratha.
Paratha? ये क्या होला, ये क्या होला, ये क्या होला? <laughs> हम्म तो क्या नाश्ते में खाना है?
Paratha.
पराठे खाने इनको नाश्ते में। तो चलिए फिर paratha बनाएंगे आज नाश्ते में। और जा रही हूँ फिर अब जल्दी से चाय वगैरह बनाऊँ और इनको भी उठाऊंगी, फिर चाय पीते हैं फिर। चलो खुशी उठो, ब्रश कर लो।
तो आलू उबलने के लिए मैंने चढ़ा दिए हैं और अब मैं प्याज काटूंगी। तो आलू और प्याज के पराठे बनाएंगे आज नाश्ते में, धनिए की चटनी। तो प्याज जा रही हूँ मैं काटने के लिए, तो वो रखे हुए हैं। तो अब बैठ के पहले काट लेती हूँ और दिखा दूँ मैं आज बाहर का मौसम, मतलब बारिश भी हो रही है, ठंड भी ज़्यादा है। तो इसमें ज़्यादा प्याज लगते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितना प्याज डालकर बनाना चाहेंगे। अगर कम प्याज डाल के बनाना चाहते हैं तो कम प्याज डालकर आप पराठे बना सकते हैं। तो मेरे घर में सबको प्याज पसंद है तो मैं ज़्यादा प्याज डाल रही हूँ, ज़्यादा क्वांटिटी में। और उधर आलू भी उबल गए हैं, नंदनी आलू छील रही है।
तो दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं प्याज के और आलू के पराठे। तो लहसुन हमने छीले हैं धनिए की चटनी बनाने के लिए। तो धनिए की चटनी में पड़ेंगे ये लहसुन। और प्याज काट लिए हमने और आलू भी मतलब उबाल के छील लिए हैं। अब इसको अच्छे से मैश कर लेते हैं। अब इन दोनों को हम मिलाकर इसमें हरी अगर मिर्ची डालनी है आपको तो हरी मिर्च डाल सकते हैं, अगर लाल मिर्च पाउडर डालना है तो लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। तो एज you wish, आप जो मतलब इसमें धनिया अलग से धनिया के पत्ते डालने हो तो वो भी डालकर आप बना सकते हैं। तो अभी हम ये लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, क्योंकि हल्का ही डालेंगे, क्योंकि बच्चों के अगर सामने हरी मिर्च आ जाती है तो वो वैसे ही चिल्लाने लग जाते हैं। तो आज बच्चों की फरमाइश थी कि आज बनाए जाए आलू के पराठे। तो बस आलू के पराठे बनाए जा रहे हैं। आटा गूंद लिया है तो अब फटाफट हम बनाएँगे आलू के पराठे, आलू आलू और प्याज के पराठे। यह आटा नंदनी ने हल्दी डाल के गूंदा है, मैंने ही बोला था हल्दी डाल के गूंद लो। और अब इसमें मैं प्याज अच्छे से मिला दे रही हूँ। तो प्याज और आलू के पराठे बनने वाले हैं ये पे। तो मतलब बड़ी टेस्टी है। अब जल्दी से नंदनी को मैंने बोल दिया धनिया की चटनी देखिए। नंदनी वहाँ धनिया की चटनी की तैयारी कर रही है। और <laughs> मैंने बोला कि मैं पराठा बना दे रही हूँ, तब तक वो धनिया की चटनी बना लेगी। उसके बाद सबको जल्दी से मैं बना लेती हूँ। उसके बाद ही सबको बुलाऊँगी मैं खाने के लिए। तो इसे अच्छे से मिला लेना है। ये नहीं कि कहीं ज़्यादा प्याज है, कहीं कम है, वैसा ना हो। तो अच्छे से इसे मिला लेती हूँ मैं जल्दी से।
अब छोटी छोटी लोइयाँ बनाएँगे और उसमें हम प्याज और आलू का जो हमने चोखा बनाया है उसमें डालकर अब छोटे छोटे पराठे बना लेंगे। और ये बहुत इजीली बन जाता है और टेस्टी भी होते हैं ये स्वाद में। तो बस आज का यही प्लान है, आज नाश्ते में aalu pyaj के paratha होंगे। बच्चे इंतज़ार में हैं कि कब पराठे आएँगे हमारे सामने। तो नंदनी ने भी अब धनिया चटनी पीस ली है और मैं जल्दी जल्दी पराठे निकाल रही हूँ और चार पाँच हो जाएं उसके बाद फिर मैं सर्व करूँगी। तो देखिए कितने टेस्टी लग रहे हैं देखने में। और हल्दी डाल दिया तो और अच्छा है, सर्दी है तो हल्दी का इस्तेमाल हम रोटी वगैरह में भी कर लेते हैं। तो देखिए पराठे कितने सुंदर लग रहे हैं। अब मैं जाऊंगी इनको सर्व करूंगी। और ईशू को तो इतने पसंद है पराठे कि वो इंतज़ार नहीं कर पा रहा, कह रहा है कि मम्मा हुए नहीं क्या, मम्मा हुए नहीं क्या। तो बस अब जल्दी से हो जाए उसके बाद मैं इनको दूँ। देखिए सब के सब बैठे हुए हैं, इंतज़ार कर रहे हैं कि कब मेरे आगे पराठे आए। देखिए थाली सफ़ा चट है तो <laughs> खा रहे हैं, सबको अच्छा लग रहा है खाने में। और बच्चे शक्ल देख रहे हैं और इनके आगे का भी पराठा ख़त्म हो गया। जल्दी जल्दी मैं जाऊंगी और बनाऊंगी।
तो अब जल्दी से अपने लिए भी पराठा बना लेती हूँ, क्योंकि घर में सबने नाश्ता कर लिया, मैं और नंदनी रह गए हैं। तो मैं और नंदनी भी जल्दी से नाश्ता करेंगे। तो जल्दी से मैं पराठे बना लेती हूँ, उसके बाद फिर जल्दी से ब्रश वगैरह करके हम करेंगे नाश्ता। और खुशी के पापा ने जल्दी से पूजा कर ही ली थी, क्योंकि शनिवार था तो उन्होंने पूजा कर ली थी।
तो अब हम ब्रश वगैरह कर लिया है हमने और पूजा भी हो गई है, खुशी के पापा ने पूजा कर ली है। और अभी टाइम हो रहा है घड़ी में साढ़े ग्यारह। हमारी घड़ी भी थोड़ी पगला गई है, थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी हो गई है। <laughs> साढ़े ग्यारह हो रहे हैं, लेकिन लग रहा है कि है ना दस बज रहे हैं, साढ़े दस, लेकिन साढ़े ग्यारह हो रहे हैं। और पराठा तैयार है, दिखाओ कितना सारा है। <laughs> नहीं बनाई है हमने, देखो कितनी सारी। तो हमारे घर में धनिया की चटनी बहुत पसंद की जाती है, मतलब सबको बहुत पसंद आती है। और बस जा रहे हैं अब नाश्ता करने के लिए फटाफट।
तो पराठा बड़ा ही टेस्टी बना है और आप लोगों को बता दूँ ये बहुत इजीली बन जाता है। घर में aalu pyaj तो रहते ही हैं, तो फिर आप इजीली से बना सकते हैं। तो फटाफट जो कहते हैं ना नाश्ता अगर बनाना हो तो allu paratha बना सकते हैं, aalu pyaj के पराठे। और ये जल्दी टूटते भी नहीं है, टेस्टी बनते भी हैं, तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो I hope आपको ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। फिर मिलते हैं अगले व्लॉग में इसी स्माइल और हंसी खुशी के साथ। Take care yourself, bye.